ईडी की टीम national herald case में लगातार छापेमारी कर रही है। या आप ये भी कह सकते हैं कि national herald case ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी की नींद उड़ा रखी है। पूरे कांग्रेस में एक तरह जैसे कि खलबली मच गई है। national herald को लेकर ही आज हम विस्तार से बात करेंगे। साल 2012 नवंबर के महीने में सुब्रमण्यम स्वामी ने एक केस दर्ज कराया। केस दर्ज होने के 2 साल बाद जून 2014 में अदालत ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ एक समन जारी कर दिया। इसी साल अगस्त महीने में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने संज्ञान लिया और मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया। केस दर्ज होने के बाद अगले साल 19 दिसंबर 2015 में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी समेत अन्य आरोपियों को दिल्ली की पटियाला कोर्ट ने नियमित जमानत दी। इसके अगले साल यानी कि 2016 में सुप्रीम कोर्ट ने कांग्रेस नेताओं के खिलाफ कार्रवाई रद्द करने से इनकार कर दिया। राहत की बात यह रही कि कोर्ट ने सभी आरोपियों को व्यक्तिगत पेशी से छूट प्रदान कर दी। इसके 2 साल बाद 2018 में दिल्ली हाई कोर्ट ने सोनिया और राहुल गांधी की आयकर विभाग के नोटिस के खिलाफ दायर याचिका खारिज कर दी। इस फैसले के खिलाफ कांग्रेस की ओर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया। हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती देने वाली याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया और कहा कि आयकर की जांच चलती रहेगी। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि national herald मामला क्या है। दरअसल यह मामला national herald अखबार से जुड़ा है। साल 1938 में भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इसकी स्थापना की थी। अखबार का मालिकाना हक एसोसिएटेड जनरल लिमिटेड AJL के पास था, जो दो और अखबार छापा करती थी, हिंदी के नवजीवन और उर्दू में कौमी आवाज़। 1956 में AJL को गैर व्यावसायिक कंपनी के तौर पर स्थापित कर दिया गया और कंपनी एक्ट धारा 25 से कर मुक्त कर दिया गया। कंपनी धीरे धीरे घाटे में चली गई। कंपनी पर 90 करोड़ का कर्ज भी चढ़ गया। इसी बीच साल 2010 में यंग इंडियन के नाम से एक अन्य कंपनी बनाई गई, जिसका 76% शेयर सीधा सीधा सोनिया गांधी और राहुल गांधी के पास और बाकी का शेयर मोतीलाल वोरा और ऑस्कर फर्नांडिस के पास था। यानी कांग्रेस पार्टी ने अपना 90 करोड़ का लोन सीधा नई कंपनी यंग इंडियन को ट्रांसफर कर दिया था। लोन चुकाने में पूरी तरह से असमर्थ the associate general ने सारा शेयर यंग इंडियन को ट्रांसफर कर दिया। इसके बदले यंग इंडियन ने महज 50 लाख रुपए देकर the associated general को दिए। बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने एक याचिका दायर कर आरोप लगाया कि यंग इंडियन प्राइवेट ने केवल 50 लाख रुपए में 90 करोड़ वसूलने का उपाय निकाला, जो नियमों के खिलाफ है।